शॉपिंग करना हम सबको पसंद है, पर क्या आपको पता है इसमें मिलने वाले जो इस तरीके के खोखे होते हैं ना, कई बार हमें साड़ी में, सूट में, बच्चों के कपड़ों में इस तरीके का बॉक्स मिलता है। इसको हम क्या करते हैं, ज़्यादातर फेंक देते हैं या तो फिर हम इसको कवर्ड में रख लेते हैं कुछ सामान रखने के लिए। क्या आपने इसको कभी फ्रिज में रख कर देखा है? अगर नहीं रखा है तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। और वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ एंड तक बने रहिएगा। वीडियो में कुछ भी पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे बहुत सारा कमेंट करके बताइएगा कि आपको मेरा टिप्स एंड ट्रिक्स कैसा लगा। तो चलिए आज चलते हैं आज के पहले ट्रिक्स की तरफ। हम घर पे किचन में इतना काम करते हैं कि हमें खुद के लिए भी टाइम नहीं मिलता है। तो कई बारी क्या होता है, कुछ काम को टिप्स एंड ट्रिक्स के जरिए अगर किया जाए तो बहुत ही आसान होता है और हमें काफ़ी सारा टाइम मिल जाता है। प्याज को कट करते ही हमारे आंखों में जलन होती है, तो उसको कट करने का सही तरीका जो है, आप क्या करें, उसको काट लें, ऊपर और नीचे वाला जो हिस्सा होता है उसको काट करके पानी में डिप कर लें। और पानी में डालने से क्या होगा, उसकी जो तेज़ जो कड़क स्मेल होती है ना, जो उसकी धांस होती है, वो एकदम बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा। आप इसी प्रोसेस से जो है ना लहसुन को भी, जब आप प्याज काटें तो लहसुन को भी इसमें डालकर रख दें, फिर आप देखिएगा कि जो आपका जो छिलका है ना वो बहुत आसानी से निकल जाएगा। अब चलते हैं ट्रिक्स नंबर टू की तरफ। ये केबल टाई है, इसका इस्तेमाल हम कई बारी क्या करते हैं, बहुत सारी चीज़ों में करते हैं, पर क्या आपने कभी इसको इस तरीके से इस्तेमाल किया है? यहाँ पे देखिए, कई बारी क्या होता है, मैं अपना की जो है ना वो इधर उधर रख कर ढूंढती रहती हूँ। तो मैंने क्या किया यहाँ पे कि इसको जो है ना केबल टाई में लॉक करके और फिर है ना एक सेफ्टी पिन की हेल्प से इसको टाई कर लिया है। अब एक और टिप्स इसी तरीके से बता रही हूँ केबल टाई से। इसको क्या करना है, आपको एक दूसरे से जो है ना टाई कर लेना है। इस तरीके का आप आठ से दस जो है ना चेन बना सकते हैं, या तो फिर आप, आप आपकी अकॉर्डिंग आपको जितना भी चाहिए वो आप अपने अकॉर्डिंगली कर सकते हैं। इस तरीके का एक हैंगर बन जाएगा ये, और बहुत ही सिंपल ऑर्गेनाइज़र है, आप इसको कहीं पे भी ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। आप देखेंगे आपने जो भी सामान रखा है वो आपको क्लियरली विजिबल होगा, और जब भी आप कोई सामान ढूंढेंगे ना तो आपको इधर उधर ना ढूंढ कर एक ही जगह पे आपको सारे सामान मिल जाएंगे। आप देख सकते हैं इसमें मैंने छोटे बड़े सारे क्लचर और क्लिप्स को एक साथ ऑर्गेनाइज करके रखा हुआ है। चलिए अब चलते हैं दूसरे टिप्स की तरफ। अब आते हैं ये वाले खोखे, जो मैं जैसे कि मैंने आपको वीडियो के फर्स्ट में बताया था कि जब कभी भी हम शॉपिंग करते हैं ना उस तरीके का खोखा हमें मिलता है। इस खोखे के अंदर जो है ना हमें प्लास्टिक भी मिलता है। इस खोखे को जो है ना आप इस तरीके से ऑर्गेनाइज़र बना सकते हैं, इसमें कुछ सिंपल पेपर रख के। बट जो मेरा मेन मोटिव है वो इस तरीके के पेपर को लेकर के है। ये एक्चुअली पेपर नहीं, ये प्लास्टिक का होता है और बहुत ही हेल्पफुल होता है। इसको आप जो है ना अपने फ्रिज में, जो ऊपर जो ग्लास होता है ना फ्रिज में सेल्फ के लिए, उसमें क्या होता है हम बहुत सारे बहुत महंगे दे करके ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, इस तरीके का जो शीट आता है वो हम करीबन डेढ़ सौ से दो सौ रुपये खर्च करके हम ऑनलाइन परचेज़ करते हैं। पर आप अगर इस सीट को देखें, ये सेम वैसा ही सीट है जैसा हम ऑनलाइन बुलवाते हैं। हाँ, वो थोड़ा सा थिक होता है और ये थोड़ा सा थिन होता है, बस इसी का फ़र्क होता है, बाकी काम एक ही आना है। आपके फ्रिज में कोई भी स्क्रैच नहीं आएगा, जो कांच होता है वो बहुत ही आ, आ, अच्छा रहेगा और आप जब भी क्लीन करेंगे तो आपको बार-बार जो है ना ग्लास निकाल करके क्लीन नहीं करना पड़ेगा। चलिए चलते हैं अगले टिप्स की तरफ में। इस तरीके का जो कपड़ा आता है ना, वेलवेट का है, ये नॉर्मल, ये 40 से 50 रुपये में आपको मिल जाएगा मीटर। अगर आप एक मीटर लेते हैं तो आपको दो बनाने आराम से बन जाएगा। इस सिंपल से कपड़े में मैंने क्या किया है, फ्रिज का एक कवर बनाया है। कुछ ज़्यादा मेहनत नहीं किया है, बस डबल फोल्ड करके जो है ना साइड में थ्री थ्री पॉकेट के हिसाब से इसमें सिलाई कर लिया है। क्योंकि आजकल के डबल डोर के जो फ्रिज होते हैं उनकी हाइट अच्छी खासी होती है, तो इसके ऊपर जो है ना कोई सामान रखना बहुत ही दिक्कत वाला काम होता है। तो आप इसके ऊपर कोई भी फ्लावर पॉट वगैरह रख सकते हैं। हाँ, इसके साइड में जो पॉकेट है ना उसको आप आराम से जो है ना साफ़ कर स-, अ, मतलब रख सकते हैं और आप इसको इजीली जो है ना यूज में भी ले सकते हैं। तो देख सकते हैं आप, दोनों साइड से मैंने बताया है, ये थ्री थ्री सिक्स पॉकेट है, जैसे ही मार्केट में मिलता है ये सिर्फ आपको पचास रुपये में बन के तैयार हो जाएगा। अब चलते हैं दूसरे टिप्स की तरफ। ये मैंने ये मेरा एक पुराना डायरी है, आप चाहें तो आपके पुराने नोटबुक्स भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे तीन से चार कट किए हैं पेपर, आप चाहें तो इसकी मोटी और लेयर बना सकते हैं। इसको मैंने डबल फोल्ड कर दिया है और इसको कट करने के लिए मुझे इससे अच्छा कोई आइडिया तो दिखा नहीं, क्योंकि मैं भी जब छोटी थी ना मैंने पेपर इसी तरीके से कट किया है। स्कूल के जो पेपर होते थे ना इस तरीके से काट के और फिर हम इसको इसमें लिखा करते थे। तो इसको क्या करना है, स्टेपलर से पिन कर लेना है और एक डबल टेप आप लगा लें। अगर आपके पास डबल टेप नहीं है आप सिंगल टेप को भी डबल करके लगा सकते हैं। फिर आप फ्रिज के साइड में कोई भी साइड में जहाँ पे आपको आ, आ, मतलब इजी हो, सूटेबल हो, वहाँ पे आप इसको स्टिक कर लीजिए। और फिर आप इसमें जो भी आपके ग्रोसरी आइटम्स हो गए या तो फिर आपने कौन सा सामान आज ख़त्म हो गया है किचन में, वो सारे आप लिस्ट यहाँ पे बनाकर रख सकते हैं। इसी के साथ मैं एक और टिप्स आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। इसमें क्या होता है, हमें कई बारी होता है पेन इधर उधर ढूंढना पड़ता है। ये मेरी बेटी का पेंसिल का जो है ना ऊपर का कैप था, जो कि बहुत ही दिखने में भी बहुत प्यारा सा था, तो मैंने इसको इसको जो है ना मैंने एक डबल टेप की हेल्प से इसको फिक्स कर दिया और यहाँ पे एक पेंसिल रख दिया है। चलिए चलते हैं अगले टिप्स की तरफ। इस तरीके का जो होता है ना चश्मे का जो खोखा होता है वो हमारे घर पे पड़ा रहता है। इसका सही इस्तेमाल आप कई तरीके से यूज़ कर सकते हैं। मैं इसमें जो है ना छोटे-मोटे मेडिसिन रखने के लिए यूज़ करती हूँ और आप चाहें तो इसमें जो है ना लेबल भी लगा सकते हैं कि आपने इसमें मेडिसिन रखा है।
आइसक्रीम तो हम सभी को पसंद होते हैं। देखिए आइसक्रीम खाते खाते कब इतने सारे डब्बे इकट्ठे हो गए पता ही नहीं चलता। और इसका बेस्ट जो है ना रीयूज़ करने का इससे अच्छा तरीका तो मुझे कुछ भी नहीं दिखा, क्योंकि आजकल मार्केट में जो है ना स्टोरेज कंटेनर वो बहुत ही महंगे मिलने लगे हैं। तो क्यों ना हम घर के वेस्ट से ही कुछ बहुत सारा नहीं तो थोड़ा बहुत ही यूज़ जो है ना वो हम ले सकते हैं। इस तरीके से जो है ना वाइट टेप आप इसमें लगा लीजिए, फिर जो भी सामान आपको इसमें रखना है उसके नाम आप उसमें लिखते जाइए। आप चाहें तो पेंसिल से लिख सकते हैं या तो आप पेन से भी लिख सकते हैं। और इसका एक एडवांट जो है ना वो गुड एडवांटेज ये है कि इसको आप जो है ना जब कभी अगर आप इसमें कुछ और रखना चाहें तो इस स्टिकर को निकालना बहुत ही आसान होता है। अब चलिए मैं आपको बताती हूँ उसमें रखना क्या है। इसमें हमें करना क्या है, एक टिश्यू पेपर आप रख लीजिए, फिर इसमें जो है ना मिर्ची को मैंने यहाँ पे डंठल सारे अलग कर दिए हैं और फिर इसी टिश्यू पेपर को जो है ना ढक करके इसमें रख दूँगी। ये आराम से एक हफ्ते से दस दिन तक के काम में आ जाएगा। और क्योंकि इसमें लेबल लगा हुआ है तो मुझे बार-बार इसका जो है ना लीड खोल के देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि मैंने कौन सा सामान कहाँ पे रखा है, क्योंकि ये ना कोई ट्रांसपेरेंट है और क्योंकि मैंने इसमें जो है ना रैपिंग जो है टिश्यू पेपर कवर किया है तो इसको बार-बार देखना पड़ेगा कि मुझे किसमें क्या क्या रखा है मैंने, तो इसीलिए मैंने इसमें लेबल लगाया हुआ है। और टिश्यू पेपर रखने से क्या होगा, जो हमारा जो सब्जी है ना उसमें अगर ज़रा सा भी मॉइस्चर आता है तो वो उससे बहुत अच्छा रहेगा। और जो है ना मेरा सब्जी जो है ना जैसे कि धनिया रख लिया या तो फिर पुदीना है, ये सारी चीज़ें टिश्यू की वजह से ख़राब नहीं होंगे। अब यहाँ पे मैंने कुछ परवल रखा है, इसको हम पोटल बोलते हैं। आप अपने लैंग्वेज में क्या बोलते हैं, आप आपकी जगह पे इसको क्या कहा जाता है, आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके जो सिटी में इस सब्जी को क्या कहते हैं। और ये सब्जी मुझे बहुत पसंद है। अब देखिए फ्रिज में आप इसको अच्छे से ऑर्गेनाइज करके रखिए, लेबल वाला हिस्सा सामने की तरफ रखिए ताकि जब भी आप लेंगे ना तो आपको दिखेगा कि आपने कौन सा सामान कौन सा सब्जी कहाँ पे रखा है। चलिए इसी के साथ एक और टिप्स शेयर करूंगी। कभी भी कोई काटी हुई भाजी होती है जिसे कट काट लेते हैं ना, कई बारी हम क्या करते हैं नेक्स्ट डे के लिए जो भी लंच प्रिपेयर वगैरह करना रहता है तो मैं क्या करती हूँ इस तरीके से कट करके रख लेती हूँ नाइट में। तो आप इसको क्या करें, एक टिश्यू पेपर नीचे डालिए, फिर आप इसको कोई भी कंटेनर में डाल के जो भी थोड़ा सा ढक्कन लीड वाला हो, हमें कोई भी सब्जी को फ्रिज में खुला नहीं रखना चाहिए, कोई भी सामान रखें आप ढक करके रखें, तो इससे क्या होगा, इसकी जो सब्जी की स्मेल नहीं आएगी और ये अच्छा एकदम फ्रेश रहेगा। चलिए चलते हैं ट्रिक्स नंबर ट्वेल्व की तरफ। अब जो है ना ये अगर आपके घर में भी प्रिंसेस हैं यानी कि बेटी हैं तो आपको पता होगा कि उनके सारे जो सामान होते हैं ना वो रखना कितना मुश्किल हो जाता है। वो एक साथ रख करके एकदम सारा मैसी कर देती है जो मेरी बेटी है। तो मैंने सोचा कि जो मेरे पास एक क्रीम का डब्बा पड़ा हुआ था लैक्मे का, तो वो ख़त्म हो गया था। इस तरीके के जो भी कंटेनर होते हैं उसको मैं फेंकना पसंद नहीं करती और मैं ये रेफ़र करती हूँ आपको कि आप भी इस तरीके के कंटेनर को ना फेंकें। ये बहुत ही अच्छा प्लास्टिक होता है और आप इसको बार बार रीयूज में ले सकते हैं। इसमें क्या करना है, आप अपने जो भी छोटे मोटे सामान हो ना, इसमें ज़रूरी नहीं है आप इसमें क्लिप्स ही रखें, आप इसमें क्या करें कि छोटे-मोटे बटन्स वगैरह या तो फिर कुछ और अगर आप स्क्रू वगैरह रखना चाहते हैं नट्स वगैरह में, वो भी रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक छोटा सा बस ऑर्गेनाइज करके आपको बताया है कि इस तरीके के बास्केट में लिया है, जिससे कि एक जो है ना स्पेस भी अच्छा लगता है, जहाँ पे आप रखेंगे वो भी बहुत अच्छा लगता है। ये सारे जो भी रबर्स हैं ये उसके स्कूल में यूज़ होते हैं, क्योंकि उसके स्कूल में सारे सिर्फ ब्लैक ही यूज़ होते हैं। यहाँ पे मैंने एक छोटा सा रबर लिया और उसमें नॉट टाई करके ऐसे ही रख दिया ताकि वो बार बार खोल के उसको ईजीली ले सकेगी। तो ये एक जो होता है ना, एक एकदम नीट एंड क्लीन दिखता है सामान कि आपने कौन सा सामान कहाँ पे रखा है, क्योंकि ये डब्बा अंदर नहीं रह रहा था तो मैंने इसको बाहर रख दिया है। चलिए चलते हैं आज के जो आखिरी टिप्स है उसकी तरफ। इस तरीके का जो कवर है इसका एक और यूज़ मैंने किया है यहाँ पे। जैसे हम क्या होता है ना, कई बार पेपर लेकर के फिर उसको करते हैं, तो आप इसके नीचे डाल करके भी आप इसको यूज में ले सकते हैं। और एक और अच्छा टिप्स ये है कि हम जब भी आटे को चलनी में चलाते हैं ना, तो वो क्या होता है इधर उधर बहुत जाता है, तो आप इसको ग्लास में लेकर के ना और फिर छलनी में इसको चलाइए, तो देखिएगा आपका आटा एकदम बिल्कुल इधर उधर नहीं होगा और बहुत ही क्लीन होगा। उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा।